भारत से गेहूँ के निर्यात पर मई से प्रतिबंध लागू होने का असर सिंगापुर के भोजनालयों में दिखाई दे रहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रोटी पसंद करने वाली पंजाबी समुदाय को इसकी कीमत चुकानी पड़ रही है। सुपरमार्केट श्रृंखला फेयर price ने कहा है कि पिछले कुछ हफ्तों में मांग बढ़ने के कारण गेहूँ के आटे की सप्लाई कम रही है। भारत में गेहूँ और आटे के निर्यात पर प्रतिबंध के कारण ये स्थिति हो सकती है। The status times की एक रिपोर्ट के अनुसार फेयर price के सप्लाईकर्ता अब श्रृंखला श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और अमेरिका से गेहूँ का आटा मंगवा रहे हैं। यहाँ के एक प्रमुख भोजनालय शकुंतला के प्रबंधक निदेशक बालकृष्ण ने कहा है कि आटे की कमी हमारे व्यापारियों को बुरी तरह प्रभावित करेगी। हम अपने ग्राहकों पर लागत का पूरा बोझ नहीं डाल सकते। हमें कीमतों को कम रखने की कोशिश करनी होगी। वहीं उनका कहना है कि रेस्टोरेंट को भारत से गेहूँ के आटे के लिए पाँच सिंगापुर डॉलर प्रति किलो का भुगतान करना पड़ता था, लेकिन अब दुबई से आने वाले आटे के लिए पंद्रह सिंगापुर डॉलर प्रति किलो का भुगतान करना पड़ रहा है। वहीं 2020 में सिंगापुर ने कुल गेहूँ के आटे में पाँच दशमलव आठ फीसद भारत से आयात किया था। आपको बता दें कि गेहूँ प्रसंस्कर्ताओं ने अग्रिम प्राधिकरण योजना के तहत गेहूँ आयात की मंजूरी के लिए सरकार से संपर्क किया है। इसके बदले में उन्होंने मूल्यवर्धित उत्पादों का निर्यात करने के लिए मंजूरी मांगी है। वाणिज्य मंत्रालय के अधिकारियों ने कहा है कि हमें गेहूँ प्रसंस्कर्ताओं ने इस तरह की मांग मिली है। कुछ रेस्टोरेंट ने तो चपाती, पूरी, भाजी और तंदूरी को मेन्यू कार्ड से ही बाहर कर दिया है। इसकी वजह यह है कि इन सभी को बनाने के लिए गेहूँ के आटे की ज़रूरत होती है। बता दें कि भारत में मई में अनाज और उसके आटे के निर्यात पर पाबंदी लगा दी गई थी ताकि गर्मी की वजह से फसलों और गेहूँ की सप्लाई प्रभावित होने के बाद घरेलू कीमतों में बढ़ोतरी पर रोक लगाई जा सके। दरअसल रूस यूक्रेन युद्ध के चलते गेहूँ निर्यात में कटौती के बीच यह पाबंदी लगाई गई थी। Bureau report, market times TV.